नमस्कार, कैसे हैं आप सब। सो, आज हम लोग बात करने वाले हैं कि किस तरह से आपको इस टाइम को इफेक्टिवली मैनेज करना है ताकि आप एंट्रेंस एग्जाम्स क्रैक कर सको। और देखिए, दो तरह के स्टूडेंट्स हैं फिलहाल। एक वो है जिनके टारगेट क्लियर है कि मुझे ये एंट्रेंस एग्जाम्स देने हैं और वो एंट्रेंस एग्जाम्स भी कंफर्म्ड है कि ये होने ही वाले हैं जो हर साल होते आए हैं, जैसे कि DUJAT है, क्राइस्ट यूनिवर्सिटी है, सिम्बायोसिस है, नरसी मोंजे है, या फिर IPMAT है, जिपमेट है, सेंट Xavier's है, IPU CET है। तो जितने भी एंट्रेंस एग्जाम्स है, काफ़ी स्टूडेंट्स हैं जिनके मतलब क्लियर टारगेट है कि मुझे यही करना है। लेकिन दूसरे वो स्टूडेंट्स हैं जो काफ़ी कंफ्यूज है कि अभी हम लोग क्या करें, क्योंकि बहुत सारे ऑफिशियल्स बोल रहे हैं CUET होगा बीए, बीएससी और बीकॉम के लिए, बहुत सारे ऑफिशियल्स बोल रहे हैं कि नहीं होगा। तो जो स्टूडेंट्स दिल्ली यूनिवर्सिटी के अंदर जाना चाहते हैं बीए, बीएससी और बीकॉम के अंदर, वो काफ़ी ज़्यादा कंफ्यूज हैं कि इस मूवमेंट पर हम लोग क्या करें। तो देखिए, सबसे पहले मैं उन्हीं को बता देता हूं कि आपको भी क्या करना चाहिए। आपको दरअसल थोड़ा सा वेट करना चाहिए, क्योंकि देखो जैसे ही मान लीजिए CUET कंफर्म होता है, क्योंकि अभी तो देखो CUET का कुछ नहीं पता है, कोई ऑफिशियल बोलता है होगा, कोई ऑफिशियल बोलता है नहीं होगा। हर रोज़ न्यूज़ आर्टिकल्स आते हैं, कभी न्यूज़ चैनल बोलता है नहीं होगा, कभी बोलता है होगा। तो एग्जैक्टली कभी किसी को नहीं पता, सच बताऊँ तो क्या होने वाला है। तो अभी आप एक काम करो, थोड़ा सा वेट करो, हो सकता है कुछ दिनों के अंदर कोई न्यूज़ आ जाए, कोई ऑफिशियल अपडेट आ जाए CUET को लेकर। अगर कोई ऑफिशियल अपडेट आती है कि होगा तो आपको सफिशिएंट टाइम मिलेगा प्रिपरेशन के लिए। अगर नहीं होगा तो आपको पता चल जाएगा कि किस तरह से आपके मार्क्स लगेंगे, क्या एडमिशन प्रोसीजर होने वाला है। तो आप अभी फिलहाल कुछ देर के लिए वेट करो। और जो वो स्टूडेंट है जिनके टारगेट्स क्लियर है कि मुझे तो DUJAT देना है, मुझे तो क्राइस्ट देना है, सिम्बायोसिस देना है, आईपी यूनिवर्सिटी, जितने भी एंट्रेंस एग्जाम्स है अगर आपको वो देने हैं, तो आज हम बात करते हैं कि आप किस तरह से अपने टाइम को मैनेज कर सकते हैं, किस तरह से इफेक्टिवली अपने एंट्रेंस एग्जाम्स को क्रैक कर सकते हो। सबसे पहली चीज़ ये है कि आपको पता होना चाहिए कि आपके पास टाइम कितना बचा हुआ है, क्योंकि देखिए एक राउंड जो है अभी क्राइस्ट यूनिवर्सिटी का नाइनटीन ऑफ जून को है, आईआईएम रोहतक जो है वो भी नाइनटीन ऑफ जून को है। अगर मैं आपके आईआईएम इंदौर की बात करूं सिक्सटीन ऑफ जुलाई को है। सिम्बायोसिस की बात करूं तो ट्वेंटी सेवन्थ ऑफ जून को था, लेकिन अभी वहां पर दिख रहा है कि जो रिवाइज डेट है हम जल्द ही डिक्लेयर करने वाले हैं दोबारा से। तो इस तरह से आपको पता होना चाहिए कि आपके एंट्रेंस एग्जाम्स कब हैं। अगर आप DUJAT दे रहे हो, आईपीयू दे रहे हो, तो आप लगा के चलो कि आपके entrance exam दो या ढाई महीने के बाद ही होने वाले हैं, उससे पहले नहीं होने वाले। आपके पास एक एस्टिमेट है। अब आपको किस तरह से टाइम मैनेज करना है, किस तरह से हर रोज़ पढ़ाई करनी है, कौन कौन से टॉपिक्स पढ़ने हैं, वो आज मैं आपको बताने वाला हूं। तो देखो, सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि आप जो entrance exam टारगेट कर रहे हो उसका एग्जाम पैटर्न क्या है। मैं आपको सारे के सारे एग्जाम पैटर्न बता देता हूं। मान लीजिए आप DUJAT दे रहे हो तो DUJAT का सिलेबस क्या है, GK, verbal, LR and quants का। अगर आप IPMAT इंदौर दे रहे हो तो उसका सिलेबस है Verbal एंड Quants का। अगर आप IPMAT रोहतक दे रहे हो Verbal, LR एंड Quants का है। तो देखो, आपको पता होना चाहिए कि आपके एंट्रेंस के हिसाब से कौन सा सिलेबस है, आपको क्या-क्या चीज़ें पढ़नी है। ये भी नहीं हो कि आप ज़्यादा चीज़ें पढ़ लें, क्योंकि देखिए DUJAT एंड IPMAT के अंदर, इन दोनों के अंदर हायर मैथ्स भी होता है Quants के अंदर। बाकी जितने भी एंट्रेंसेज होते हैं Quants के अंदर हायर मैथ्स नहीं होता है। तो मान लीजिए आप कोई और एंट्रेंस टारगेट कर रहे हो, क्राइस्ट टारगेट कर रहे हो, आपने हायर मैथ्स भी पढ़ना शुरू कर दिया, तो वो आपका टाइम वेस्ट हो जाएगा। तो आपको पता होना चाहिए कि किस तरह के जो सब्जेक्ट्स हैं, कुछ तरह के टॉपिक्स हैं हमें पढ़ने हैं और कौन से टॉपिक्स हमें नहीं पढ़ने हैं, ये आपको पता होना चाहिए।
इसके बाद देखो मैं आपको एक टाइम शेड्यूल दिखाता हूँ कि किस तरह से आप फॉलो कर सकते हो। तो आपको जो स्क्रीन पर फिलहाल दिख रहा है, यहाँ पर आपको बहुत सारी हॉरिजॉन्टल एंड वर्टिकल लाइंस दिख रही होंगी। ये मतलब हम लोग जो क्रैश कोर्स प्रोवाइड करते हैं स्टूडेंट्स को, हम लोग उन्हें ये टाइम शेड्यूल देते हैं कि इस टाइम शेड्यूल के अकॉर्डिंग आप पढ़ाई शुरू करो, इस टाइम टेबल के अकॉर्डिंग आप पढ़ाई शुरू करो। तो मैं आपके साथ भी शेयर कर रहा हूँ, अगर आपको घर पर पढ़ाई करनी है तो आप घर पर भी कर सकते हैं, अगर आपको क्रैश कोर्स से पढ़ाई करनी है तो whatsapp number डिस्क्रिप्शन में आप वहाँ से भी कर सकते हैं। मैं आपको भी दे रहा हूँ, लेकिन हाँ कंटेंट आपको ढूंढना पड़ेगा। अगर आप सेल्फ स्टडी करें तो कंटेंट आपको ढूंढना पड़ेगा। तो देखो यहाँ पर बहुत सारी हॉरिजॉन्टल एंड वर्टिकल लाइन्स हैं। तो यहाँ पर आपको दिख रहा होगा Static GK है, current affair and business awareness है, Verbal एबिलिटी है, LRDI है, Quants है, हायर मैथ्स है। तो लगभग लगभग जितने भी entrance exams होते हैं एप्टीट्यूड टेस्ट के अंदर यही सब आता है। तो फर्स्ट डे पर आपको क्या पढ़ना है, फर्स्ट डे पर आपको इकोनॉमी जो है, countries, currencies, monetary and physical policy है। सेकंड डे पर अप्रैल 2020 के करंट अफेयर्स है, Verbal एबिलिटी के अंदर रूट वर्ड्स है, अल्फाबेट टेस्ट है, स्पीड मैथ है, रिलेशन एंड फंक्शन है। तो फर्स्ट डे पर आपको फर्स्ट जो हॉरिजॉन्टल लाइन है वो कंप्लीट करनी है। सेकंड डे पर जो सेकंड हॉरिजॉन्टल लाइन है वो सारे के सारे टॉपिक्स आपको कंप्लीट करने हैं, जैसे कि ऑल अबाउट इकोनॉमिक्स है, मई 2020 के करंट अफेयर्स है, वोकेबलरी है, सीरीज है, टाइम एंड वर्क है। तो इस तरह से सेकंड डे पर अपनी जो सेकंड हॉरिजॉन्टल लाइन है वो कंप्लीट करनी है। ये जो टाइम शेड्यूल है ये हमने 42 डेज का बनाया है। मान लीजिए आपके entrance exam 42 डेज से पहले है तो आपको अपनी स्पीड इंक्रीज करनी होगी और आपको ज़्यादा टॉपिक्स कवर करने होंगे एक दिन के अंदर। लेकिन अगर आपका entrance exam मान लीजिए जैसे DUJAT है, ढाई महीने या फिर तीन महीने के बाद है, तो उसके लिए आपको क्या करना होगा, उसके लिए आप एक हॉरिजॉन्टल लाइन को दो दिन के अंदर स्प्लिट कर सकते हो और आराम से जितने भी टॉपिक्स हैं उनको आप कवर कर सकते हो। अभी जो भी टाइम टेबल है, जितने भी टॉपिक्स मैंने लिखे हुए हैं, ये सारे के सारे जो टॉपिक्स हैं मैं आपको ड्राइव का लिंक दे दूंगा, डिस्क्रिप्शन के अंदर आपको लिंक मिलेगा, वहां पर आप क्लिक करना एंड वहां पर जैसे आप क्लिक करोगे आपको पूरा का पूरा ये एक्सेल शीट मिल जाएगी, पूरी की पूरा टाइम टेबल मिल जाएगा कि हर रोज आपको कौन कौन से टॉपिक्स पढ़ने हैं। और अगर आप वो टॉपिक्स पढ़ते हैं तो आप डेफिनेटली अपने टाइम शेड्यूल के अकॉर्डिंग कंप्लीट कर पाएंगे अपने सिलेबस को। तो देखो आ, हम लोग तो क्रैश कोर्स प्रोवाइड कराते ही हैं BBA, BMS और IPM के एस्पायरिंग स्टूडेंट्स को, लेकिन अगर आप सेल्फ स्टडी भी करना चाहते हो तो इस टाइम शेड्यूल के अकॉर्डिंग कर सकते हो। लेकिन टॉपिक इसके अंदर इतने ज़्यादा है कि आपको मतलब ढूंढने में काफ़ी टाइम लगने वाला है। और हम लोग आपको 200 प्लस आवर्स के वीडियो लेक्चर देते हैं। मैं 150 प्लस आवर्स बोलता था, लेकिन वो एक्चुअल में 200 प्लस आवर्स के वीडियो लेक्चर हैं। तो अगर आप एक BBA, BMS और IPM के एस्पायरिंग स्टूडेंट हैं, अगर आप entrance exams क्रैक करना चाहते हो, DUJAT है, क्राइस्ट यूनिवर्सिटी है, सिम्बायोसिस है, आईपी यूनिवर्सिटी है, सेंट Xavier's है, NPAT है, इसके अलावा IPMAT है, जिपमैट है, जितने भी entrance exams है BBA, BMS और IPM के लिए, अगर आप उन सभी को क्रैक करना चाहते हो तो आप हमारा क्रैश कोर्स भी ज्वाइन कर सकते हैं, जिसके अंदर आपको 200 प्लस आवर्स के वीडियो लेक्चर मिलते हैं। इसके अलावा आपको 260 टॉपिक टेस्ट मिलते हैं प्रैक्टिस के लिए। इसके अलावा आपको वहां पर ten plus full length mock test मिलेंगे। DUJAT के मॉक टेस्ट अलग हैं, क्राइस्ट के अलग हैं, सिम्बायोसिस के अलग हैं, नारसी मुंजी के अलग हैं, सबके आपको अलग अलग मॉक टेस्ट मिलते हैं।
इसके साथ साथ एक आपको डाउट सोल्विंग पोर्टल मिलता है जहां पर फैकल्टी से अपने डाउट्स पूछ सकते हो। इसके अलावा आपको एक ये स्टडी प्लानर भी हम लोग देते हैं कि हर रोज़ कौन कौन से टॉपिक्स आपको देखने हैं। तो इस तरह से आपकी पूरी प्रिपरेशन होती है। अगर आप सेल्फ स्टडी भी करना चाहते हो, मैं मतलब मैं किसी को फोर्स नहीं करता हूँ भाई ज्वाइन करो। अगर आप सेल्फ स्टडी करना भी चाहते हो तो ये जो टाइम शेड्यूल मैंने दिया है आप इसके अकॉर्डिंग पढ़ाई कर सकते हो। लेकिन अगर आपको लगता है कि आपको एक स्ट्रक्चर्ड तरीके से पढ़ना है, आपको सिर्फ सुबह सुबह मोबाइल उठाओ या फिर laptop उठाओ और आपके टॉपिक शुरू हो जाए, तो आप क्रैश कोर्स ज्वाइन कर सकते हो। अपना पूरा फोकस जो है, अपना हंड्रेड परसेंट फोकस वो आप लगा सकते हो अपनी प्रिपरेशन के अंदर। क्योंकि क्या होता है कि अक्सर देखो, आ, मैं पहले आपको बोलता था कि आ, बोर्ड के एग्जाम जब कैंसिल नहीं हुए थे तो कि आप अपनी जो प्रायोरिटीज़ है उसको चेंज करो। अगर आपको लगता है कि बोर्ड की पढ़ाई आपने कम की है तो आप सिक्सटी परसेंट बोर्ड को दो, फोर्टी परसेंट एंट्रेंसेस को दो। लेकिन अब बोर्ड के एग्जाम्स कैंसिल हो चुके हैं, आप अपने हंड्रेड परसेंट जो है वो आप अपने entrance exams को दीजिए। तो ये जो मैंने आपको टाइम शेड्यूल बताया है आप उसके अकॉर्डिंग पढ़ाई शुरू कीजिए और आप डेफिनेटली जब आपका entrance exam होगा उससे पहले पहले आप अपने सारे के सारे जो टॉपिक्स है वो कवर कर लोगे और आपका सिलेबस कवर हो जाएगा और आप entrance exam क्रैक कर पाएंगे। सो अगर आपको क्रैश कोर्स ज्वाइन करना है तो whatsapp number डिस्क्रिप्शन के अंदर है। अगर आप सेल्फ स्टडी करना चाहते हो तो इसका भी डिस्क्रिप्शन के अंदर है जो ड्राइव का लिंक है, आप देख सकते हैं। और क्रैश कोर्स के अंदर आपको काफ़ी सारी चीज़ें प्रोवाइड की जा रही है। अगर मैं फैकल्टी की बात करूँ तो सेवेंटी परसेंट जो कोर्स है सौरभ कोठारी सर का है, जो खुद शहीद सुखदेव कॉलेज के एलुमनाई हैं, DUJAT टॉपर है, जिन्होंने खुद कैट के एग्जाम्स दिए, seven times I I M gold holder बने, नाइन्टी नाइन परसेंटाइल जिनके आए, वो आपको पढ़ाने वाले, तो best फैकल्टी आपको मिल रही है। इसके साथ साथ महक मैम आपको हायर मैथ्स पढ़ाती है, जिनके खुद हंड्रेड आउट ऑफ हंड्रेड थे ट्वेल्थ क्लास में मैथमेटिक्स के अंदर। अनुभव सर आपको Verbal का सेक्शन पढ़ाने वाले हैं, जिन्होंने DUJAT भी क्रैक किया है, D U L L B भी क्रैक किया है। तो इस तरह की best फैकल्टी आपको मिल रही है। अगर आप क्रैश कोर्स ज्वाइन करना चाहते हो तो आज से ही आप पढ़ाई शुरू कर दो, क्योंकि अब आपके पास वो टाइम नहीं है कि आप ये सोचोगे कि कब से करूं, क्योंकि अभी तो भाई पूरा टाइम है आपके पास। हंड्रेड परसेंट अपना प्रायोरिटी जो है entrance exams को दो। अगर आपको नहीं पता तो मैं आपको बता देता हूं, जितने भी स्टूडेंट्स हैं उन सभी ने अपनी पढ़ाई शुरू कर दी है। कॉम्पिटिशन भाई बहुत बढ़ने वाला है, तो अगर आप ये सोचते रहोगे कि कब से पढ़ाई शुरू करूं, कब से शुरू करूं, तो सोचते ही रह जाओगे। सो वीडियो देखने के लिए शुक्रिया। इस टाइम शेड्यूल के अकॉर्डिंग आप पढ़ाई शुरू कर सकते हैं और डेफिनेटली अपने सारे के सारे टॉपिक्स कवर कर सकते हैं। सो, शुक्रिया।